Hey guys, welcome back to my channel vidyotama makeover. I hope you well good. तो आज भी मैं Radha Rani का ही makeup लुक क्रिएट करने वाली हूँ। तो वीडियो स्टार्ट करते हैं, लेकिन उससे पहले अगर आप मेरे चैनल पर नए हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें एंड बेल आइकन को हिट करना मत भूलिएगा गाइस। तो वीडियो स्टार्ट करते हैं without waste of time, let's get started. तो आज मैं स्टार्ट कर रही हूँ रहने के प्राइमर से। आप लोगों ने मेरी वीडियो देखा होगा, उसमें स्टार्टिंग मैं हमेशा ही टोनिंग से करती हूँ, बट आज मैंने प्राइमर से स्टार्ट किया है। मेरा यहाँ पे फेस जो है एकदम रेडी था makeup करने के लिए। तो फर्स्ट मैंने यहाँ पे रेने का प्राइमर अप्लाई किया अपने फेस पे एंड गाइस ये प्राइमर इट्स टू गुड, बहुत ज़्यादा अच्छा ये प्राइमर लगा मुझे। एंड इसके बाद फिर मैंने यहाँ पे इनसाइट का कंसीलर लिया और अपने फेस के ऊपर जहाँ जहाँ मुझे पिगमेंट्स की you know issue लग रहे थे वहाँ पे अप्लाई कर लिया। Then फिर उसको ब्रश के हेल्प से मैंने ब्लेंड करना स्टार्ट कर दिया। गाइस इवन फेस हो जाता है इसलिए कंसीलर कर लेना चाहिए। एंड इसके बाद फिर मैंने एन वाई का फाउंडेशन लिया। एन वाई फाउंडेशन गाइस इन दोनों मुझे काफ़ी ज़्यादा अच्छा लग रहा है। एंड इसको भी गाइस फेस के ऊपर ब्रश के हेल्प से अप्लाई किया एंड फटाफट से मैंने ब्रश के हेल्प से इसको ब्लेंड करना स्टार्ट कर दिया। ये बहुत ज़्यादा ईजिली ब्लेंड हो जाता है। मुझे आज के लिए फाउंडेशन यूज़ करने में बहुत ज़्यादा मज़ा आ रहा है। एंड इसके बाद गाइस फिर मैंने यहाँ पे स्विच ब्यूटी का कंसीलर लिया अपने अंडर आई को सेट करने के लिए। कंसीलर गाइस कभी भी स्किप नहीं करना है। अगर आप चाहते हो कि आपका makeup लुक इफेक्टिव लगे, ग्लैम लगे, तो आपको कंसीलर तो ज़रूरी अप्लाई करना है। तो ऑब्वियस सी बात थी गाइस कि ये Radha Rani का makeup लुक है तो ये तो बहुत ही ज़्यादा अच्छा होना चाहिए। सो इसलिए मैंने अच्छे से कंसील किया अपने अंडर आई को एंड चिक को भी कट आउट किया था। एंड इसके बाद गाइस फिर मैंने कंटूर किया। कंटूर के लिए गाइस मैंने एन वाई का कंसीलर लिया था। I know मैंने शो नहीं किया है, बट एन वाई का ये कंसीलर है, कंटूर कंसीलर। ये भी गाइस बहुत अच्छे से ब्लेंड हो जाता है। एंड इसको भी मैंने ब्रश के हेल्प से ही ब्लेंड किया है। एंड then इसके बाद फिर मैं लूज़ पाउडर से अपने बेस को सेट कर लूँगी, because इन दोनों ना मुझे ना लूज़ पाउडर से अपने बेस को सेट करना गाइस बहुत ज़्यादा अच्छा लग रहा है। बहुत अच्छे से लूज़ पाउडर से बेस सेट हो जा रहा है। स्पेशली समर में तो अगर आप लूज़ पाउडर से सेट करोगे तो आपका काफ़ी लॉन्ग लास्टिंग बेस बनेगा। सो आप एक बार ट्राई ज़रूर करना, बहुत ज़्यादा अच्छा लगता है। एंड लुक भी गाइस काफ़ी औसम आता है। एंड इसके बाद फिर मैं यहाँ पे ब्लू हेवन का ब्लश ले रही हूँ एंड अपने चिक को अच्छे से ब्लश करूँगी, because Radha Rani का लुक है तो उनका चिक काफ़ी ज़्यादा you know red red blushy सा होता है, तो इसलिए मैं यहाँ पे थोड़ा ज़्यादा ब्लश का यूज़ करूँगी एंड थोड़ा बहुत नोज़ पे भी यूज़ कर लिया जाएगा।
एंड आज मैं ब्लश को ही लूँगी एज आई शेडो की तरह और उसको ब्लेंडिंग ब्रश के हेल्प से अपने क्रीज के ऊपर ब्लेंड करना स्टार्ट कर दूँगी। उसको गाइस जब भी आप ब्लेंड करते हो ना, फर्स्ट आपको आउटर साइड से एंड फिर इनर कॉर्नर के साइड पे जाना है, जैसे कि मैं अभी कर रही हूँ। सेम इसी तरीके से गाइस मैंने दूसरे आईज के आईलिड को भी ब्लेंड कर लिया। इसके बाद मैं यहाँ पे ये वाला शेड ले रही हूँ ब्लू कलर का और इसको ना एंगल ब्रश, ये जो मेरा ब्रश है ना एंगल ब्लेंडिंग ब्रश है, उसके हेल्प से जस्ट मैं आउटर भी साइड पे ही उसको अप्लाई करूँगी।
फुल आईलिड पे अप्लाई नहीं करना है, बस आराम आराम से डैम डैम करना है और उसको अच्छे से ब्लेंड करते जाना है। एंड आप देख सकते हो कितना ज़्यादा प्यारा लग रहा है। इसके बाद सेम पैलेट से गाइस मैं ये वाला गोल्डन शिमर शेड ले रही हूँ और उसको मैं अपने लाइक हाफ आईलिड पे अप्लाई कर लूँगी। फिंगर के हेल्प से ही गाइस ये बहुत ईजिली अप्लाई हो जाता है एकदम मक्खन के तरह, तो बिल्कुल भी डिफ़िकल्ट नहीं होता है। एंड आप देख सकते हो कितना ज़्यादा प्यारा ये I look लग रहा है आज का, अमेजिंग। इसके बाद फिर सेम पैलेट से गाइस सेम मैंने ब्लू शेड को लिया है आई शेडो एंड उसको एक लाइक जो एंगल ब्रश होता है ना उसके हेल्प से मैं लोअर आईलिड पे इसको you know blend करना स्टार्ट कर दूंगी। गाइस आपको आराम आराम से करना है, ज़्यादा फैला के मत करना, नहीं तो लुक अच्छा नहीं लगेगा। एंड सेम उसी तरीके से गाइस मैं दूसरे आइज़ के आईलिड पे भी अप्लाई कर लूँगी। एंड इसके बाद गाइस मैंने एन वाई का यहाँ पे काजल लिया। जी हाँ, आज मैं वाइट काजल का यूज़ करूँगी because ये जो I look है ना उस पर वाइट काजल ज़्यादा अच्छा लगेगा। सो इसलिए मैंने एन वाई का यहाँ पे काजल लिया और उसको अप्लाई किया। एंड इससे क्या है ना आंखें और भी बड़ी बड़ी हो गई थी मेरी। एंड इसके बाद फिर मैंने यहाँ पे मैबलिन का आईलाइनर लिया और इसके हेल्प से मैंने ना विंग क्रिएट किया, ना मोटा ना पतला, लाइक मीडियम साइज़ का मैंने यहाँ पे विंग क्रिएट किया। एंड या सेम उसी तरीके से गाइस मैंने दूसरे आइज़ पे भी अपना विंग क्रिएट कर लिया और I look तो गाइस मुझे काफ़ी प्रीटी लग रहा था। मैं यहाँ पे आईब्रो अभी तक फिल नहीं की थी, तो फिर मैंने स्विस ब्यूटी के पैलेट से डार्कर शेड जो था आईब्रो को फिल करने वाला, उसी के हेल्प से मैं अपने आईब्रो को फिल करना स्टार्ट कर दी। गाइस आपको स्टार्टिंग में ना पहले आपको लाइन ड्रॉ करना है, फिर उसके अंदर फिलअप करना स्टार्ट कर देना है और ऐसे ही फिल करते जाओ, आपका जो आईब्रो है ना आपका फिल हो जाएगा बहुत ही बेहतरीन तरीके से। सेम इसी तरीके से गाइस मैं दूसरे आईब्रो को भी डन कर लूँगी। एंड, एंड इसके बाद मैं यहाँ पे ले रही हूँ मैबलिन का मस्कारा अपने आईलैशेस को you know coat करने के लिए। मैं यहाँ पे फेक आईलैशेस का यूज़ नहीं करूँगी, इसलिए मैं अच्छे से अपने नेचुरल आईलैशेस को ही अच्छे से कोट करूँगी। एंड आप देख सकते हो फ़र्क कितना ज़्यादा है। एंड मैंने दूसरे आइज़ को भी डन कर लिया। एंड इसके बाद गाइस मैं यहाँ पे हाईलाइटिंग लूँगी, अपने चिक बोन को हाईलाइट करूँगी, नोज़ को, क्यूपिडस को, लाइक जहाँ जहाँ पे आपको हाईलाइट करना पसंद है ना आप वहाँ वहाँ हाईलाइटिंग कर लें। एंड इसके बाद गाइस फिर मैंने यहाँ पे लिया कुमकुम वाइट कलर का और उसके हेल्प से जो Radha Rani का फोर हेड पे चिन्ह बना होता है उसी को बनाना स्टार्ट कर दिया मैंने। अपने अकॉर्डिंग गाइस मैंने ये डिज़ाइन दिया था। आपको कैसा लगेगा मुझे कमेंट करके बताइएगा जब ये फाइनल, जब ये फाइनल लुक आएगा इसका। सो मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि आपको कैसा लग रहा है मेरा ये जो मैंने डिज़ाइन किया है खुद से।
एंड गाइस मैंने ये जो डिज़ाइन किया है ना ये बहुत ज़्यादा इजी तरीके से मैंने किया है। जैसे कि अभी आप देख सकते हो फर्स्ट डॉट डॉट कर देना है, फिर उसी में से आपको इस तरीके से लकीरें खींचनी है। एंड ये कितना ज़्यादा ब्यूटीफुल लग रहा है। सेम गाइस
मैंने शोल्डर पे भी डिज़ाइन को ड्रॉ किया because आजकल शोल्डर पे भी काफ़ी अच्छा लग रहा है ये डिज़ाइन। एंड इसके बाद गाइस फिर मैंने ये ब्लू कलर का कुमकुम लिया और मैंने इसको फिल करना स्टार्ट कर दिया। आराम आराम से फिल करें, ज़्यादा फास्ट ना करें, नहीं तो सारा मिक्सअप हो सकता है। और मुझे जहाँ जहाँ पे लगा कि मैं इस ब्लू कलर का यूज़ कर सकती हूँ, मैंने वहाँ वहाँ पे इस ब्लू कलर को यूज़ किया, अप्लाई किया। और गाइस अमेजिंग लुक, मुझे तो बहुत ज़्यादा अच्छा लगा इस ब्लू कलर के like white with blue colour के साथ। ये लाइक चिन बनाने में बहुत अमेजिंग एंड ब्यूटीफुल मुझे लगा। आपको कैसा लगा ये चिन मुझे ज़रूर कमेंट करके बताइएगा। एंड फाइनल टच गाइस मैंने लिपस्टिक का दिया और ये न्यूड लिपस्टिक ब्राउनी शेड है। एंड इसके साथ ही गाइस मेरा makeup लुक डन है, बस ज्वेलरी की कमी है तो बस फिर फाइनल लुक लेकर आती हूँ।
मीठे रस से भरियो रे Radha Rani लागे, महारानी लागे, मने खारो खारो यमुना।